नमस्कार दोस्तों, मैं दीपिका आप सभी का स्वागत करती हूं आपके अपने चैनल Aapki Baithak में। तो आज हम इस वीडियो में बात करेंगे, नजर डालेंगे उन नामी भारतीय Athletes की ओर जो कि Tokyo Olympics में जाने से चूक गए और वो ओलंपिक्स में नहीं दिखेंगे। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि ये साल साथ ही साथ जो पिछला साल गया उसमें Athletes को इंजरी का सामना करना पड़ा, साथ ही साथ लॉकडाउन और कोविड पेंडेमिक के कारण काफी Athletes की तैयारी, प्रिपरेशन को काफी ज्यादा इफेक्ट किया गया है, जिसके कारण उन्हें जो उनका जो मौका था Tokyo Olympics में qualify करने का, वो उससे चूक गए। काफी ऐसे जाने माने चेहरे हैं, नामी स्टार्स है जो कि Tokyo Olympics में नहीं दिखेंगे, जिनसे काफी उम्मीद लगाई जा रही थी। जिस तरह का परफॉर्मेंस उन्होंने पिछले गेम्स में किया, जैसे कि जकार्ता गेम्स में, एशियन गेम्स में, जिस तरह का परफॉर्मेंस वो दे रहे थे, काफी उम्मीद थी कि काफी ज्यादा मात्रा में भारतीय Athletes Tokyo में भारत का रिप्रेजेंटेशन करेंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। कुछ नामी खिलाड़ी जैसे कि TejaswinShankar या फिर भारतीय महिला स्प्रिंटर HimaDas, साथ ही ManjitSingh और ऐसे कई नामी Athletes हैं जो कि Tokyo Olympics में नहीं दिखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं उन Athletes से जो Tokyo Olympics को इस साल मिस करेंगे। तो इसमें सबसे पहले आते हैं TejaswinShankar।
22 वर्षीय दिल्ली के रहने वाले भारतीय हाई जंपर TejaswinShankar ने पहली बार 2015 कॉमनवेल्थ यूथ गेम्स में अपने नाम गोल्ड मेडल किया था। साथ ही उन्होंने यहां पर एक नया रिकॉर्ड भी बनाया था जो कि 2.14 मीटर का था। अगर बात करें 2018 कॉमनवेल्थ गेम्स क्वालिफिकेशन की, तो उसमें उन्होंने 2.28 मीटर की जंप मारकर न केवल qualify किया था बल्कि एक नया नेशनल रिकॉर्ड भी बनाया था। अगर बात करें Tokyo Olympics की, तो तेजस्विन के आगे एक आखिरी मौका था इंटर स्टेट मीट जो कि पटियाला में चल रही थी, उसमें 2.33 मीटर की जंप मारकर qualify करने का, लेकिन ये उनके लिए थोड़ा मुश्किल साबित हुआ, जिसके कारण वो Tokyo Olympics में नहीं दिखेंगे। तो अब बात करते हैं 35 वर्ष की रायबरेली की रहने वाली भारतीय स्टेपल चेजर SudhaSingh की। जी हाँ दोस्तों, SudhaSingh एक अनुभवी एथलीट है जिन्होंने 2005 से काफ़ी अंतर्राष्ट्रीय इवेंट्स में भारत को रिप्रेजेंट किया है। साथ ही अगर हम बात करें तो उन्होंने 2010 एशियन गेम्स में 3000 मीटर स्टेपल चेज में गोल्ड मेडल अपने नाम किया था, जिसके बाद 2018 जकार्ता एशियन गेम्स में उन्होंने सिल्वर मेडल भी जीता था।
अगर बात करें तो सुधा सिंह ने अब तक 2012 लंदन ओलंपिक्स, साथ ही साथ 2016 रियो ओलंपिक्स में भारत को रिप्रेजेंट किया है। लंदन ओलंपिक्स में उन्होंने तेरहवां स्थान हासिल किया था और रियो ओलंपिक्स में भी कुछ ज़्यादा कमाल नहीं किया था। SudhaSingh national interstate athletics championship के women's 3000 metre steeplechase event में क्वालिफिकेशन मार्क को हासिल नहीं कर पाई, जिसके कारण वो इस साल Tokyo Olympics में भारत का नेतृत्व करती हुई नहीं नजर आएगी। तो चलिए अब बात करते हैं अगले भारतीय एथलीट की, जो कि आपको Tokyo Olympics में नजर नहीं आएंगे। तो अगले एथलीट है JinsonJohnson, जो कि 800 मीटर और 1500 मीटर इवेंट में मिडिल डिस्टेंस रनर है। जॉनसन ने 2016 रियो ओलंपिक्स के 800 मीटर इवेंट में एक मीटर पैंतालीस दशमलव नौ आठ सेकेंड का पर्सनल बेस्ट टाइम देते हुए qualify किया था और उन्होंने 2018 इंटरस्टेट एथलेटिक्स चैंपियनशिप में 800 मीटर में ही श्रीराम सिंह का नेशनल रिकॉर्ड भी तोड़ा था। 2018 कॉमनवेल्थ गेम्स के 1500 मीटर इवेंट में जिनसन पांचवें स्थान पर रहे थे, लेकिन उन्होंने 23 साल पुराना नेशनल रिकॉर्ड जो कि बहादुर प्रसाद का था वो तोड़ दिया था। साथ ही उन्होंने 2018 जकार्ता एशियन गेम्स में 1500 मीटर में गोल्ड मेडल अपने नाम किया था और 800 मीटर में सिल्वर मेडल जीता था। लेकिन इस साल Tokyo Olympics में उनकी एचाइल्स टेंडन इंजरी के कारण, साथ ही लॉकडाउन के कारण और कोविड के कारण उनकी जो उम्मीद थी Tokyo Olympics में qualify करने की वो ख़त्म हो गई है और वो Tokyo Olympics में नहीं नज़र आएंगे। तो चलिए अब बढ़ते हैं अगले एथलीट की ओर। तो अगले एथलीट है अमृतसर के रहने वाले भारतीय ट्रिपल जंपर ArpinderSingh। जी हाँ दोस्तों, 2014 ग्लासगो कॉमनवेल्थ गेम्स में उन्होंने ब्रॉन्ज मेडल अपने नाम किया था। उसके बाद 2014 नेशनल इंटरस्टेट चैंपियनशिप जो कि लखनऊ में हुई थी, उसमें उन्होंने क्वालिफाइंग इवेंट में एक नेशनल रिकॉर्ड तोड़ा था, जो कि पहले रंजीत माहेश्वरी का था। उन्होंने नेशनल रिकॉर्ड तोड़ते हुए सत्रह दशमलव एक सात मीटर की जंप लगाई थी। अगर हम बात करें तो ArpinderSingh 2018 एशियन गेम्स के बाद सुर्खियों में आए थे, क्योंकि उन्होंने 2018 एशियन गेम्स में अपने नाम गोल्ड मेडल किया था। वो दूसरे भारतीय खिलाड़ी थे जिसने एशियन गेम्स के ट्रिपल जंप इवेंट में गोल्ड मेडल जीता हो।
Tokyo Olympics में qualify करने की काफ़ी उम्मीद होने के बावजूद भी कोरोना के कारण उनकी ट्रेनिंग में कमी होना, साथ ही उनके घुटने के दर्द ने उनका Tokyo Olympics का सपना तोड़ दिया और वो Tokyo Olympics के लिए qualify नहीं कर पाए। तो चलिए अब बात करते हैं पांचवें भारतीय एथलीट की। तो हमारे पांचवें भारतीय एथलीट है DharunAyyasamy, जो कि तिरुपुर के रहने वाले हैं। वो 400 मीटर और 400 मीटर हर्डल इवेंट के धावक है। साथ ही उन्होंने 2016 रियो ओलंपिक्स के चार इंटू चार सौ मीटर रिले इवेंट में भी हिस्सा लिया था। 2016 साउथ एशियन गेम्स जो कि गुवाहाटी में हुए थे, उसमें धरुण ने 400 मीटर हर्डल में गोल्ड मेडल अपने नाम किया था। साथ ही उन्होंने 2016 ओलंपिक के जो क्वालिफायर थे, उसमें चार इंटू चार सौ मीटर रेस में नेशनल रिकॉर्ड तोड़ते हुए ओलंपिक्स के लिए qualify किया था। ये केवल और केवल तीसरी बार था कि मेंस रिले टीम ओलंपिक्स में जा रही हो। धरुण ने 2018 जकार्ता एशियन गेम्स के 400 मीटर हर्डल और साथ ही साथ चार इंटू चार सौ मीटर रिले में सिल्वर मेडल अपने नाम किया था, लेकिन वो Tokyo Olympics में qualify करने में नाकाम रहे और वो इस साल Tokyo Olympics में नहीं दिखेंगे। अगले एथलीट 31 वर्षीय उझाना के रहने वाले middle distance runner ManjitSingh है। जी हाँ दोस्तों, मनजीत सिंह एक मिडिल डिस्टेंस रनर है जिन्होंने 2018 जकार्ता एशियन गेम्स के 800 मीटर इवेंट में गोल्ड मेडल जीता था। उन्होंने इस इवेंट में अपने साथी JinsonJohnson को भी शॉक कर दिया था और वो 36 साल में पहले भारतीय बने थे जिन्होंने गोल्ड मेडल जीता हो। लेकिन इस साल मार्च में हुए फेडरेशन कप में वो 800 मीटर साथ ही साथ 1500 मीटर इवेंट के ओलंपिक क्वालिफिकेशन टाइम को हासिल करने में नाकाम रहे और Tokyo Olympics को qualify करने से चूक गए। हमारी आखिरी एथलीट है HimaDas, जिनको जानकर न केवल आप हैरान हो रहे होंगे बल्कि हम भी हैरान हैं कि वो Tokyo Olympics में खेलती हुई नहीं दिखेगी। आसाम की रहने वाली ये भारतीय धावक, जिन्हें ढिंग एक्सप्रेस के नाम से भी जाना जाता है, इन्होंने 2018 जकार्ता एशियन गेम्स के चार इंटू चार सौ रिले साथ ही चार इंटू चार सौ मिक्स रिले में गोल्ड मेडल अपने नाम किया था। साथ ही इन्होंने जकार्ता के वुमेन्स 400 मीटर रेस में सिल्वर मेडल जीता था। अगर बात करें हम उस रेस की टाइमिंग की, तो उनकी जो टाइमिंग थी वो थी पचास दशमलव सात नौ सेकेंड, जो आज भी एक नेशनल रिकॉर्ड है।
साथ ही वो इंटरनेशनल ट्रैक पर भी जीतने वाली, गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला स्प्रिंटर है। उन्होंने 2018 के वर्ल्ड अंडर 20 चैंपियनशिप जो कि फिनलैंड में हुई थी, उसमें 400 मीटर के फाइनल में पहला स्थान हासिल करते हुए गोल्ड मेडल जीता था। हिमा दास हैमस्ट्रिंग इंजरी जो कि उन्हें 100 मीटर हीट्स में हुई थी, उसके कारण वो Tokyo Olympics को मिस करेगी। साथ ही उन्हें women's four into hundred metre relay team में से भी रिप्लेस कर दिया गया था, लेकिन ये भी रिले टीम Tokyo Olympics में qualify करने से चूक गई। तो ये काफ़ी हैरान कर देने वाला है कि आप सभी को हिमा दास Tokyo Olympics में नहीं नज़र आएगी।
तो काफ़ी दुर्भाग्यवश है कि इतने जाने माने भारतीय Athletes Tokyo Olympics में नहीं नज़र आएँगे, साथ ही ना ही भारत को रिप्रेजेंट करते हुए नज़र आएँगे। लेकिन हम उम्मीद करते हैं कि ये सभी भारतीय Athletes अपनी ट्रेनिंग को जारी रखें, अपनी मेहनत को जारी रखें और आने वाले सभी नेशनल और इंटरनेशनल गेम्स में अपना बेस्ट देते हुए भारत के लिए और खुद के लिए ग्लोरी हासिल करें। जी हाँ दोस्तों, साथ ही हम ये भी उम्मीद करते हैं कि क्या पता अगले ओलंपिक्स में ये भारत को रिप्रेजेंट करते हुए आप सभी को नजर आए। तो हमारी इन सभी के लिए बेस्ट विशेज है। तो ये थी आज की अमेजिंग वीडियो आप सभी के लिए। तो ऐसी ही लेटेस्ट न्यूज़ और अपडेट्स और अमेजिंग वीडियोस देखने के लिए आप सब जुड़े रहिए आपके अपने चैनल Aapki Baithak के साथ। So thank you everyone.